क्या आपने सोचा है कि आपके छोटे से निवेश से आपका बड़ा सपना साकार हो सकता है? क्योंकि मायुबे लेकर आया है पूर्ण विकसित चंदन फॉर्म खेतों की देखरेख के साथ। Mayube presents Gayatri Vishal Chandan farm in your city. 1999 में 1 किलो चंदन की कीमत 175 थी, लेकिन अब 30,000 से भी ज्यादा है। इसलिए मायुबे चंदन फॉर्म लैंड खरीदे और अपने निवेश को करें 12 वर्षों में 12 गुना तक। मतलब है ना फायदे का सौदा। More information contact third floor opposite of Tiwari petrol pump, Nawanagar road, Varanasi, Madhya Pradesh. Mayube, step toward the success.
नमस्कार, स्वागत है आपका Polkhol Post में। मैं हूं SHIVAM GUPTA और आज हम हैं चतरी गांव में। ये वार्ड नंबर 7 कहलाता है और यहाँ पर एक विशेष समस्या यहाँ के लोगों द्वारा बताई गई कि जैसा देख पा रहे हैं ये पोल, यहाँ पर ट्रांसफार्मर लगा है और पोल भी गड़े हुए हैं, लेकिन इसको लेकर कुछ शिकायतें हैं, कुछ परेशानियाँ हैं जो लोगों से हम जानेंगे आखिर कौन कौन सी शिकायतें हैं, क्या क्या परेशानियाँ हैं, MPEB से क्या क्या शिकायतें हैं, आइए जानते हैं। क्या नाम है आपका?
सुब्बालाल।
जी, तो क्या कहना चाहेंगे, क्या परेशानी है इस MPEB से?
सुब्बालाल। ये तार टूट गया है हर एक जगह, यहाँ दिखाई दे रहा है, सब टूट गया है। इसको तार ऊपर थोड़ा करना चाहिए, नज़दीक में तार भी है। अगर कोई गाड़ी तोड़ दे रही है तो कहते हैं कि गाड़ी वाले से पैसा लो तब वो बनवाएंगे, गांव वाले गाड़ी रुकवाएंगे, MP भी रुकवाओ अपन गाड़ी। तो गांव वाले रुकवाए थे उस दिन, तो हम लोग उसको छड़ाए हटवा दिए।
अच्छा, तो
हाँ, और कहीं पोल जो है तो हमारे ज़मीन में है ट्रांसफार्मर, लेकिन हमारा भी घर का कनेक्शन का पैसा लेते हैं। एक कनेक्शन फ्री होना चाहिए, लेकिन हमारा भी पैसा ले रहे हैं।
मतलब आपके इसको मुआवजा वगैरह कुछ दिया गया?
कुछ नहीं मिला है, कुछ नहीं दिए।
ऐसा तो ये देखिए, जैसा कि इनके द्वारा बताया गया कि इनके ज़मीन पर ही पोल गाड़ा गया, लेकिन मुआवजा नहीं दिया जा रहा। उसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं बड़ी लापरवाही आपको MPEB के हम दिखाते हैं कि यहाँ से अगर कोई वाहन गुजरता है, ये उसकी हाइट थोड़ी ऊंची होती है तो वो डेफिनेटली इसमें फंसेगा। और जैसा कि पोल देख सकते हैं पूरे टेढ़े हुए पड़े हैं और जो ये वायर्स हैं जैसा कि आप दिखा सकते हैं पूरे एकदम बेंड हुए पड़े हैं। और यहाँ पर ये कह सकते हैं कि एक खतरे की निशानी है। अगर कोई यहाँ पर जो किसान है अगर वहाँ पर रहता है और कभी लग बाय चांस अगर ऐसा होता है कोई भी एक्सीडेंट या फिर यहाँ पर कोई भी तार किसी गाड़ी में फंसता है तो वहाँ पर जो भी कार्य कर रहे किसान है वो हादसे का शिकार हो सकते हैं। और इसी के साथ ये रोड देख सकते हैं, जैसा कि इनके द्वारा बताया गया कि 5 टन की कैपेसिटी है, लेकिन 20-20 टन इस रोडों से गुजरता है, जो भार ये सह नहीं पा रहा है, इसलिए रोड की हालत बड़ी ही बदतर बनी जा रही है। लेकिन अभी तक कोई भी सुनवाई नहीं है। चाहे यहाँ के सरपंच की बात करें, बताया ऐसा भी जा रहा है कि ये NCL के द्वारा बनाया जाना है, लेकिन अभी यहाँ पर कोई भी हरकत नहीं देखी जा रही है और पूरा विभाग सुन्न पड़ा हुआ है।
जो है ये कई बार से 3 साल से जल रहा है, हर एक साल जलता रहा। इसमें वो MPB जो है तो कुछ नहीं देता है, बिल तो हम लोग दे ही रहे हैं। और ट्रांसफार्मर के लिए लोग चंदा लगाते हैं और MPB का जेई जो है वो बोलता है कि हमको 40,000 रुपये चाहिए तो ट्रांसफार्मर भेजेंगे। तो इस बार हम लोग हर साल से देते आ रहे हैं, इस बार भी मजबूर होकर सब लोग गांव के दे दिए और धमकी देने लगे कि भाई इससे लाइट भी कट जाएगा तुम्हारा, तुम भी दो, तो हम भी पैसा चंदा दिए। तो 20,000 रुपये चंदा देके ट्रांसफार्मर तीसरा दिन हुआ आज मंगाए। और दूसरी बात, ये जो रोड है इसी ये मध्य प्रदेश प्रधानमंत्री से जो ऐसे गया है, प्रधानमंत्री रोड है और नीचे सिंगरौली जाने के लिए पंचायत का ही रोड है। इसका क्षमता 5 टन तक का है। इसमें 20 टन की गाड़ी चल रही है रेलवे की और पूरा रोड तोड़ फोड़ दिए हैं। और इसमें पंचायत का सरपंच भी एक टाली, एक ट्रैक्टर, कई पत्थर, कहीं मुरुम, कहीं नहीं गिरवाया। इसके लिए तार टूट गया कल। इस तार के लिए MPB ने उस गाड़ी वाले से बोला, हम लोग को बोला कि गाड़ी छीन के रखो, अगर जब वो पैसा दे देता है तो गाड़ी जाने दो। तो हम लोग का क्या है, उस गाड़ी को रोक सकते हैं? हम लोग तो गाड़ी रोक नहीं सकते। उसका गाड़ी हम लोग छोड़ दिए, भाई जाओ तुम। इसके बाद बिजली विभाग वाले गाड़ी को रोके, वो पैसा वैसा दिया या नहीं दिया, फिर तार लाइट चालू कर दिए। इधर का देखिए लाइट चालू नहीं किए हैं, तार अभी कटा पड़ा है। और एक तार वो 11,000 वोल्टेज आगे से कटा हुआ है, इनके घर साइड जाने के बड़ी लाइन है, वो बड़ी लाइन आगे से काट दिया गया है, उसको जोड़ा नहीं गया है। उसको जोड़ने के लिए अभी पैसा अगर दे देंगे तो कल जुड़ जाएगा, लेकिन यहाँ के लोग भाई पैसा नहीं पा रहे हैं, कहाँ से पैसा पाएंगे? यही समस्या है।
तो मतलब अगर कहा जाए तो जो MPEB का है मनमाना रवैया लगातार चल रहा है। और जैसा कि ये जो खंबे हैं, खंबे अगर टेढ़े भी हो गए तो उनको सही नहीं कराया गया।
हाँ। हाँ,
और दूसरी बात, पैसे मतलब घूस उनको चाहिए कोई भी काम करने के लिए, कराने के लिए। जब तक आप पैसे नहीं देते हैं तब तक कोई कार्य नहीं कराया जाएगा।
कोई का 3 साल से लगातार हो गया। अभी देखिए को वहाँ खंभे 4 पड़े हैं, देखिए आगे वो 2 खंभे एकदम निपट गए हैं, हल्के अड़े हुए हैं। अगर उस पर 10 किलो का वजन दे दिया जाए तो खंभा गिर जाएगा, 11,000 वोल्टेज है उसमें। और सामने देखिए 2 पोल खंभे भी नया खड़े हैं, वो खड़े हुए अप्रैल में, आज तक वो खंभे जस का तस है, उसमें भी तार ताना नहीं गया।
तो देखिए, बहुत बड़ी लापरवाही इनके द्वारा बताई गई कि जो MPEB विभाग है वो जैसा कि आपको सुनने में, न्यूज़ सुनने में आया होगा कि कभी-कभी इस तारों के चलते किसानों की कह सकते हैं वहाँ पर दुर्घटना हो जाती है, उनकी मौत हो जाती है। तो आपके सामने जीता जागता सबूत है, जैसा देख सकते हैं ये 11,000 लाइन गई है और खंभे टेढ़े हुए हैं। और हो सकता है कि यहाँ पर किसान कार्य कर रहा हो अपने और अपना खुद का काम कर रहा हो, ये चतरी इलाका है, वार्ड नंबर 7। जैसा कि देख सकते हैं यहाँ पर जो खंबे हैं वो टेढ़े हो चुके हैं, बेंड हो रहे हैं और हो सकता है आने वाले दिनों में घटना हो सकती है और इसमें जो किसान है वो इसके शिकार हो सकते हैं। ये सामने आप देखिए कि पूरे खंबे टेढ़े हुए हैं और ये हो सकता है कि अगर लापरवाही लगातार ऐसी ही जारी रही, 3 साल से लगातार इनके द्वारा बताया जा रहा है कि लगातार 3 साल से ये लापरवाही MPEB के द्वारा जारी है और इसमें कोई सुनवाई, कोई कार्य नहीं किया जा रहा है बिना पैसे लिए। बस अगर घूस के पैसे मिल जाते हैं उन्हें तभी कोई कार्य किया जाता है। तो ये बहुत बड़ी लापरवाही है MPEB के, बता दें। और लगातार ये शक के घेरे में हमेशा आ रहा है क्योंकि एक जगह की नहीं हर जगह की यही बातें हैं, लोगों की कोई समस्याएं नहीं सुनी जाती। जैसा कि इन्होंने बताया कि ट्रांसफार्मर के लिए खुद के पैसे चंदे लगाने पड़ते हैं तब जाके इनका ट्रांसफार्मर आता है। तो ये बड़ी व्यथा बनी हुई है, ये एक जगह की नहीं हर जगह की यही दास्तान है। तो यहाँ पर जो संबंधित अधिकारी हैं उनको संज्ञान लेना चाहिए और उस पर कार्रवाई भी करनी चाहिए और उनको स्ट्रिक्ट ऑर्डर देना चाहिए कि जो भी कार्य, क्योंकि वो जनता की सुविधा के लिए होते हैं, ना कि जनता के जेब खर्च के, उनके जेब से पैसे निकालने के लिए, और ना कि उनके अगर बात करें तो उनका निवाला छीनने के लिए। क्योंकि एक गरीब परिवार गांव में जो रहता है वो कितना पैसा अफोर्ड कर सकता है, बस उसकी जो छोटी छोटी चीज़ें होती हैं, ज़रूरतें होती हैं, चाहे वो खाने को लेकर हो, पानी मिल जाए और सड़क रहे, बस इतनी ही ज़रूरतें होती हैं। और अगर वो पेशे से किसान है तो उनके लिए तो और भी ज़्यादा प्रॉब्लम होती है। तो ये व्यथाएँ बनी हुई हैं। और चतरी गांव में स्पेशली आपको बता दें ये लापरवाही इनके द्वारा उजागर की गई, बताया गया, तो ये लापरवाही लगातार बनी हुई है। तो ये चीज़ें ध्यान देने वाली हैं। कैमरामैन अमित के साथ मैं SHIVAM GUPTA.
क्या आप भी रहते हैं अपने स्किन और बालों को लेकर परेशान? तो आज ही आइए SMS pharmacy और मिलिए डॉक्टर BK Shastri, जिनसे मिलेगा आपको त्वचा और बालों से जुड़ी हर समस्या का समाधान। तिल, मस्से एवं गुप्त रोगों का विशेष इलाज किया जाता है। हमारा पता है कॉन्वेंट चौराहे के बगल में अटल सामुदायिक भवन के सामने, बिलौजी बैढ़न, Singrauli, Madhya Pradesh. Contact number 7000523918, 9009396655।
Shri Krishna brothers and sale service, water purify, water plant, water cooler, water dispenser, mineral water 20 litre, air conditioner, Tata Voltas, geyser एवं सभी प्रकार के इलेक्ट्रिक व इलेक्ट्रॉनिक सामान उपलब्ध हैं। पता है पुरानी मार्केट, सिंगरौली, जिला Singrauli, Madhya Pradesh. Contact number 9179603939, 8109426288। और हाँ, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, घंटी का बटन दबाना न भूलें, जिससे नई अपडेट आपको समय समय पर मिल सके।